हेलो दोस्तो इस चैनल पर आपका स्वागत है नए नए जेनर नोलेज कुछ वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए चलते हैं पहला प्रस्म की ओर कौन सा पेड सबसे ज्यादा ओक्सिजन प्रादान करता है अपका उप्शन है A. आम का पेड़, B. पीपल का पेड, C. केले का पेड, D. नीम का पेड इस प्रस्म का उत्तर है option B. पीपल का पेड दूसरा प्रस्म भारत में सबसे ज्यादा बंजर भूमी की सिराजिय में है आपका उप्षन है A. उत्तर प्रदेश में, B. बिहार में, C. रजस्थान में, D. पंजाब में इस प्रस्न का उत्तर है उप्षन C. रजस्थान में तिसरा प्रस्न रानी लच्मिबाई जी की समाधी किस नगर में इस्थित है? आपका उप्षन है A. सिव पूरी में, B. इंदोर में, C. जासी में, D. गौालियार में इस प्रस्न का उत्तर है उप्षन D. गौालियार में चौथा प्रस्न भारत का सबसे बड़ा चिडियागार कहाँ पर इस्थित है? आपका उप्षन है A. बंगलोरू में, B. कनपूर में, C. नई दिल्ली में, D. चन्नाई में इस प्रस्न का उत्तर है उप्षन D. चन्नाई में पंच्वा प्रस्न भारत में एक सिंग वाला गेंडा कहाँ पाया जाता है? अपका उप्षन है A. असाम राज्य में, B. उत्तर प्रदेश में, C. हिमाचल प्रदेश में, D. इनमें से कोई नहीं इस प्रस्न का उत्तर है उप्षन A. असाम राज्य में चाटमा प्रस्न सर्वप्रथम विजली ट्रेन किस सान में स्टार्ट हुई? आपका उप्षन है A. सान उनिस सो तीस में, B. सान उनिस सो अठाईस में, C. सान उनिस सो प्रदेश में, D. सान उनिस सो चालिस में इस प्रस्न का उत्तर है उप्षन C. सान उनिस सो प्रदेश में सात्मा प्रस्न कौन सा अनुछेद में हिंदी को भारत का राष्ट भासा घोशित किया गया है आपका अप्षन है A. अनुछेद 111, B. अनुछेद 333, C. अनुछेद 343, D. इनमे से कोई नहीं इस प्रस्न का उत्तर है ओप्षन C. अनुछेद 343 में अठोवा प्रस्न भारत में किस जन्वार को खरेदना जुर्म माना जाता है अपका अप्षन है A. बंदर को, D. सेर को, C. कुत्ता को, D. हाती को इस प्रस्न का उत्तर है ओप्षन B. सेर को नौवा प्रस्न भारत में कौन साचुनाव जन्ता नहीं करती है अपका ओप्षन है A. प्रधन मंत्री का, B. मुख्य मंत्री का, C. राष्टरपती का, D. इनमे से कोई नहीं इस प्रस्न का उत्तर है ओप्षन C. राष्टरपती का दस्वा प्रस्न सबसे ज्यादा उप्योग होने वाला एप कौन साच है? आपका ओप्षन है A. यूट्यूब B. फेस्बूक C. इन्स्टाग्राम D. मॉज एप इस प्रस्न का उत्तर है ओप्षन A. यूट्यूब B. आप इनमे से कितने सवालों के जवाब जनते थे, कौमेट करके जरूर बताईएगा, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक लिए बाई-बाई.